नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल जियो न्यूज में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर। दोस्तों, उससे पहले वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। दोस्तों, विधानसभा अध्यक्ष के इस्तीफा नहीं देने पर उसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ला सकती है भाजपा। जी हां दोस्तों, कर्नाटक में सत्ता के आने के एक दिन बाद ही भाजपा विधानसभा अध्यक्ष के आर रमेश कुमार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने पर विचार कर रही है। पार्टी ने कहा है कि अगर वह स्वेच्छा से इस्तीफा नहीं देते हैं तो पार्टी यह कदम उठा सकती है। उन्होंने कहा है कि कुमार को पद छोड़ने के लिए सरकार की तरफ से साफ संदेश दे दिया गया है, जिस पर से परंपरागत रूप से सत्ताधारी पार्टी के सदस्य आसीन होंगे। सत्तारूढ़ भाजपा के एक विधायक ने नाम उजागर करते हुए उन्होंने अनुरोध करते हुए कहा है कि अगर वह खुद इस्तीफा नहीं देते हैं तो हम अध्यक्ष के इस्तीफे के लिए अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे। विधायक ने कहा है कि हमारा पहला एजेंडा विश्वास प्रस्ताव को जीतना है और सोमवार को वित्त विधेयक पारित करना होगा। हम इंतजार करेंगे और देखेंगे कि विधानसभा अध्यक्ष अपनी स्वेच्छा से इस्तीफा देते हैं या नहीं। विधायक ने पूछा है कि पार्टी के कोई अध्यक्ष कैसे हो सकता है। आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि एक बार जब हम सदन का विश्वास प्रस्ताव जीत लेते हैं तो उसके बाद हम अविश्वास प्रस्ताव लाने का काम करेंगे। कर्नाटक में अचानक हुई एक राजनीतिक घटनाक्रम में भाजपा के वरिष्ठ नेता वी एस येदियुरप्पा ने शुक्रवार को चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती अपने पक्ष में आंकड़े जुटाने की है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि जियो यूजर्स के लिए अब पेश हुई एक नई सेवा, ऐप के जरिए कर सकेंगे यूज। जी हां दोस्तों, रिलायंस जियो ने जियो सारथी नाम से एक नया डिजिटल असिस्टेंट को लॉन्च किया है। यह असिस्टेंट माई जियो ऐप में उपलब्ध होगा। जियो सारथी एक वॉइस बेस्ड असिस्टेंट है। इसे इसीलिए बनाया गया है ताकि ग्राहकों को अपना नंबर रिचार्ज कराने में आसानी हो। जियो सारथी माई जियो ऐप में एंड्रॉयड और आईओएस दोनों में उपलब्ध होगा। जियो सारथी अपनी ही इस तरीके के खास डिजिटल असिस्टेंट है। इसे उन ग्राहकों के लिए खास तौर पर डिजाइन किया गया है जिन्हें माई जियो ऐप के जरिए रिचार्ज कराने में थोड़ी परेशानी हो रही है। कंपनी का कहना है कि जियो सारथी के जरिए ज्यादा से ज्यादा जियो यूजर्स डिजिटल रिचार्ज कराना शुरू कर देंगे। जिन जिन जियो यूजर्स में अब तक माई जियो ऐप के जरिए ऑनलाइन रिचार्ज नहीं करवाया है उन्हें ये शो होगा। हालांकि बाकी यूजर्स को भी यह दिखाई दे। असिस्टेंट यूज करने के लिए आपको ऐप को अपडेट कराने की जरूरत होगी। जियो सारथी उपयोग करने के लिए आपको ऐप ओपन करना होगा और रिचार्ज ऑप्शन में जाकर के जियो सारथी असिस्टेंट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद जियो सारथी असिस्टेंट आपको गाइड करना शुरू कर देगा। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि हाउडी मोदी ह्यूस्टन में पीएम के सम्मान में होगी भारतीय अमेरिकों की सबसे बड़ी सभा। जी हां दोस्तों, अमेरिका के ह्यूस्टन स्थित टेक्सास इंडिया फोरम 22 सितंबर को एनआरजी स्टेडियम में भारत के प्रधानमंत्री narendra modi के सम्मान में एक सामुदायिक सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। एनआरजी स्टेडियम अमेरिका की सबसे बड़ी पेशेवर फुटबॉल स्टेडियमों में से एक है।
गैर लाभकारी संगठन टेक्सास इंडिया फोरम ने पुष्टि की है कि हाउडी मोदी नाम से इस कार्यक्रम में लगभग पचास हजार लोग से आने की इसमें संभावना जताई जा रही है। कार्यक्रम के लिए स्वागत साझेदार के तौर पर साढ़े छह सौ से अधिक सामुदायिक संगठन पहले ही हस्ताक्षर कर चुके हैं। आयोजकों के स्वागत साझेदार को हस्ताक्षर करने के लिए शनिवार तक का समय बढ़ा दिया गया है और इसे अपने सदस्य के लिए विशेष शुल्क पास कर दिया गया है। इस आयोजन में सांस्कृतिक कार्यक्रम और मोदी का भी संबोधन होगा। ह्यूस्टन में जाने माने भारतीय समुदाय के नेता जुगल मलानी और हाउडी मोदी आयोजित समिति का संयोजक नामित किया गया है। मलानी ने कहा है कि हम प्रस्ताव एनआरजी स्टेडियम में यह सम्मान आयोजित करने के लिए उत्साहित हैं। यह भारतीय अमेरिको और भारत के मित्रों की सबसे बड़ी सभा होगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि वायुसेना की ताकत और बढ़ी, अमेरिका ने चार लड़ाकू अपाचे हेलीकॉप्टर भारत को सौंपा। जी हां दोस्तों, अमेरिकी एरोस्पेस कंपनी बोइंग ने शनिवार को भारतीय वायुसेना को 22 अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर में से पहला चार हेलीकॉप्टर सौंप दिया है, जबकि चार और हेलीकॉप्टरों की अगली खेप की आपूर्ति अगले सप्ताह की जाएगी। ए एन चौसठ ई अपाचे हेलीकॉप्टर की पहली खेप की आपूर्ति हिंडन एयरबेस पर की गई है। हेलीकॉप्टरों की यह आपूर्ति इन हेलीकॉप्टरों के लिए करोड़ों डॉलर का सौदा होने के लगभग चार वर्षों के बाद की गई है। बोइंग ने कहा है कि अपाचे हेलीकॉप्टरों की पहली खेप भारत पहुंच गई है और अतिरिक्त चार हेलीकॉप्टरों की आपूर्ति भारतीय वायुसेना अगली बार सप्ताह में करेगा। कंपनी ने कहा है कि उसके बाद आठ हेलीकॉप्टर पठानकोट वायुसेना स्टेशन पर जाएंगे, जिसमें से उन्हें सितंबर में वायुसेना के औपचारिक रूप में शामिल कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि कंपनी ने पूरी दुनिया में से अपने उपभोक्ताओं को लगभग 2200 से अधिक अपाचे हेलीकॉप्टरों की आपूर्ति की है और भारत इसमें से चौदहवां स्थान है, जिनमें से उसे अपनी सेवा के लिए चुना गया है। बोइंग ने कहा है कि 2022 तक भारतीय वायुसेना 22 अपाचे हेलीकॉप्टरों का बेड़ा संचालित करेगा और यह पहली आपूर्ति निर्धारित समय से पहले की जाएगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि मोदी सरकार के प्रस्तावित तीन श्रम कानूनों को आरएसएस मजदूर संघ ने ठुकराया, सिर्फ एक को अपनाया। जी हां दोस्तों, देश में पुराने चौवालीस के बदले नए चार श्रम कानूनों को लागू करने के लिए मोदी सरकार की ओर से तैयार चार में से तीन बिलों को आरएसएस से जुड़े देश के सबसे बड़े मजदूर भारतीय मजदूर संघ ने ठुकरा दिया है। सरकार लोकसभा में फिलहाल मजदूर और वेतन तथा कर्मचारियों की सुरक्षा से जुड़े दो बिलों, कोड ऑन वेज और labour code on occupational security and health working condition को पेश कर चुकी है। इनमें से सिर्फ कोड ऑन वेज को ही बीएमएस ने ठीक बताया है, जबकि कुछ जो खामियां बताते हुए विचार के लिए संसदीय कमेटी को भेज जाने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि labour code on security and wages bill 2019 पर भारतीय मजदूर संघ की कुछ खामियां बताया है और दावा किया है कि आरएसएस से जुड़े मजदूर संघ की ओर से इन दो बिलों को कर्मचारी और मजदूर विरोधी बताए जाने के चलते ही सरकार इसे अभी तक लोकसभा में पेश नहीं कर सकी है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि बड़ा तोहफा, जीएसटी काउंसिल के फैसले से कार और बाइक होगी इतने रुपए सस्ती। जी हां दोस्तों, जीएसटी काउंसिल की बैठक में आम आदमी को बड़ा तोहफा मिला है। काउंसिल की बैठक में चलने वाली कार और स्कूटर पर लगने वाली जीएसटी दर में कटौती कर दी गई है। इस पर एक्सपर्ट का कहना है कि 1 अगस्त से इलेक्ट्रॉनिक व्हील पर जीएसटी दरें 12 फीसदी से घटकर के 5 फीसदी पर आ गई है। इस फैसले से कार खरीदना सत्तर रुपए तक सस्ता हो जाएगा। आपको बता दें कि 1 अगस्त के बाद यह घटकर के पांच फीसदी हो जाएगा, यानी अब आप इलेक्ट्रॉनिक कार खरीदते हैं तो सात फीसदी आपको कम जीएसटी देना होगा। मान लीजिए आप एक लाख रुपए तक की कीमत की इलेक्ट्रॉनिक बाइक खरीदते हैं तो आपको सात हजार रुपए कम चुकानी पड़ेगी। जी हां दोस्तों, वहीं चार्जर पर जीएसटी दरें अठारह फीसदी से घटकर के बारह फीसदी कर दी गई है और यह नई दरें एक अगस्त से लागू हो जाएगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आइए जानते हैं मौसम के ताजा अपडेट क्या रहेंगे। जी हां दोस्तों, दिल्ली एनसीआर में छाए रहेंगे बादल, इन राज्यों में हो सकती है तेज बारिश। जी हां दोस्तों, मौसम विभाग के अनुसार कोंकण, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, असम, उड़ीसा, गोवा में भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। वहीं उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, झारखंड, सिक्किम, छत्तीसगढ़ और गुजरात के कई इलाकों में भारी बारिश का अनुमान बताया जा रहा है। वहीं बात करें कि अगले 48 घंटों के दौरान देश के कई राज्यों में भारी बारिश का अनुमान बताया जा रहा है। मौसम विभाग के द्वारा हाई अलर्ट जारी किया गया है। गुजरात के कुछ इलाकों में मूसलाधार बारिश हो सकती है, जबकि कोंकण और गोवा में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में भारी बारिश का अनुमान बताया जा रहा है। वहीं सौराष्ट्र और कच्छ के इलाकों में भारी बारिश का अनुमान बताया जा रहा है, जबकि तटीय कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में कोंकण और गोवा, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, गुजरात, उत्तराखंड, मणिपुर में भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। हाँ दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि ट्रेन में सीट मिलना हुआ अब बेहद आसान। जानिए रेलवे की इस नई सर्विसेज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रेलवे अपने यात्रियों की सुविधाओं का खास ध्यान रखती है, इसीलिए रेलवे ने अब जनरल डिब्बों के लिए बायोमेट्रिक सिस्टम को शुरू कर दिया है। इस कदम से जनरल क्लास के यात्री को आसानी से सीट दिलाने में कदम उठाया जाएगा। ये ऐसे कोच हैं जो अनरक्षित होते हैं, इनमें पहले आओ पहले पाओ के आधार पर यात्री को सीट मिलती थी। रेलवे ने इसे फिलहाल वेस्टर्न रेलवे के मुंबई सेंट्रल और रेलवे स्टेशन और बांद्रा टर्मिनल पर शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि जनरल डिब्बों के लिए टिकट खरीद रहे यात्रियों को बायोमेट्रिक मशीन पर अपना फिंगरप्रिंट देना होगा, जिसके बाद उन्हें एक टोकन जनरेट करके दिया जाएगा।
यह टोकन नंबर हर जनरल क्लास के कोच सीट के नंबर से क्रम में अटैच किया जाएगा। आपको बता दें कि इसके बाद यात्रियों को अपने टोकन नंबर के क्रम में एक लाइन में खड़ा होना होगा और एक जीआरपीएफ स्टाफ एंट्री पॉइंट पर खड़ा रहेगा और जो टोकन पर सीरियल नंबर चेक करेगा और पैसेंजर को उसी ऑर्डर में कोच में जाने देगा। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विभाग में जारी की गई ऐसी चिट्ठी कि बिफर पड़े भाजपाई, गठबंधन में खटास बढ़ने के आसार। जी हां दोस्तों, बिहार की सियासत में इन दिनों एक चिट्ठी चर्चा का केंद्र में है। इस चिट्ठी की वजह से राज्य की गठबंधन सरकार में खटास पैदा हो रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के एक विभाग की ओर से जारी की गई चिट्ठी में पुलिस अफसरों से आरएसएस समेत 19 हिंदुवादी संगठनों की जानकारी मांगी गई है। बीजेपी इसी पर जेडीयू से बिफर हुई है और गठबंधन में खटास बढ़ने के आसार हैं। दरअसल राज्य के गृह सचिव की विशेष शाखा में एसपी के सभी क्षेत्रीय पुलिस अधीक्षकों और सभी जिला विशेष शाखा पदाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि वो हिंदू राष्ट्रवादियों की नाम, पता और व्यवसाय की जानकारी इकट्ठा करें और उन्हें भेजें।